तो हलो दोस्तों, आगे एक नय वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को Truecaller के account को कैसे आप delete कर सकते हैं यह बताऊँगा तो बहुत से लोग को Truecaller के account जो है कैसे delete करना यह नहीं पता होता तो आज की इस वीडियो को आप लास तक जरू देखें ताकि आप लोग प्रता चल सके कि ट्रू कॉलर के एकाउंट को कैसे डिलीट कर सकते हैं और साथ ही साथ ट्रू कॉलर से रिलेटेड कुछ टिप्स देने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही जादा उपी होगी होने वाल यह तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं तो अब हमें अपना true caller के account को delete करने के लिए सबसे पहले अपने true caller के app पे जाना होगा तो हम चलिए चलते हैं अपने true caller के app पे तो यहां हमारा true caller के app है और हम true caller के app के अंदर आ चुके हैं तो जैसे हम इसके अंदर आएंगे हमारे सामने बहुत सारे जो outgoing है और incoming call है वह सो करेंगे तो आपके mobile ने भी कुछ इस तरह का दिखाई देगा उसके बाद हमें क्या करना है हमें left side पे यहां पर उपर में The Cul e к यहां पर की तरह करने के बाद उससे पहले मैं आपको कुछ बता दिता हूं जैसे कि आपका नम सो करेंगा यहां पे तो यहांसे अपना नाम हैं यह और जो तू कालर में त along करते हैं वहमारा नाम याँ पर हम जो लिखे रहेंगे वहीं सव करेगा तो कुछ इस तरह सिकर सकते हैं और यहाम पर आपना डीटेल और ढ़ाला जाते हैं जैसे बद्रिया याथे पर स्ट्री तो श्ट्री ταया तो सिटी यह कंट्री है जो भी डाला जाते हैं यहां से अब डाल सकते हैं अब हम अपने मेन मुद्धे पर आते हैं और हम अपने एकाउन को कैसे डिलीट कर सकते हैं यह बताने वाला हूँ तो इसके लिए हमें सेटिंग पर जाना है जैस नीचे तो यहां पर सेटिंग पर जाते हैं और आपको बहुत सारे options दिख जाएंगे तो यहां पर हमें कहीं पर नहीं जाना है जहां मैं बताएंगा वहीं पर आपको जाना है तो यहां पर आने के बाद हमें privacy center लिखा हुआ है तो यहां पर हमें जाना है उसके बाद हम जैसे अपने privacy center पर आ जाएंगे हमारे सन फिर बहुत सारे options इंड़ेंगे तो आपको निचे स्क्रॉल कर जानाया और यहां पर डी एक्टिवेट लिखा हुआ है तो यहां परど्रेस्ट पर करने हैं और यहां से पुछ रहा है देख सकते हैं यहां यह कर दिना है यह पहलु हाँ यहाँ से मैंने यहस कर दिया तो हम थोड़ा वेट कर । को यहाँ से आप सकते हिए हमारे त्रू कॉल के एकांट जो है डियेक्टिवेट हो चुका है मतलब कि यह हो चुका है तो खुछ इस तरह से आप अपने जो टू कॉलर के काउंट है उसको डिलेट कर सकते हैं तो आई होब दोस्तों यह इंफोमेशन आप लोगो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद